हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत पांडे KLD classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। हम आज एक बहुत महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करेंगे, जो विषय है सरकार द्वारा निर्धारित मास्क एवं सैनिटाइज़र के मूल्य। दोस्तों, सरकार ने 200 ग्राम के सैनिटाइज़र का मूल्य जो तय किया है वो 100 रुपये तय किया है, एवं मास्क के 8 रुपये एवं 10 रुपये, 3 लेयर वाले के 10 रुपये एवं 2 लेयर वाले के 8 रुपये। परंतु बाज़ार में इन सभी नियमों का पालन नहीं किया जा रहा है, इसका फ़ायदा उठाया जा रहा है। दोस्तों, हम इसकी शिकायत भी नहीं कर रहे हैं। कारण दोस्तों एक है कि यदि हम किसी मेडिकल स्टोर या जनरल स्टोर पे सैनिटाइज़र या फिर मास्क लेने के लिए जाते हैं और वहाँ पे अधिक दाम लिया जा रहा है, जो मूल्य तय किया गया है उस मूल्य को ना लेकर के उससे अधिक मूल्य लिया जा रहा है, तो उन चीज़ों को देखते हुए भी हम वहाँ पे नहीं बोल पाते हैं। कारण है कि वहाँ पे बहुत भीड़ होती है, कई लोग खड़े होते हैं जो कि उस मूल्य से संतुष्ट होते हैं। कारण यही है क्योंकि इस समय मार्केट में कहीं वो चीज़ उपलब्ध नहीं है और कहीं ना कहीं एक कहीं दुकान पे हमें ऐसे मिलता भी है तो हम उन्हें अधिक मूल्य देने के लिए तैयार हो जाते हैं। और यदि हम वहाँ पर बहस करें उनसे या फिर ज़बरदस्ती करें कि आप मुझे कम दाम में कम मूल्य में दीजिए, तो वह दुकानदार हमें भगा देगा अपनी दुकान से, नहीं देगा। और हम शिकायत भी नहीं करना चाहते। कारण है कि हमारा काम हो जाए और हमें सैनिटाइज़र थोड़े अधिक मूल्य में देकर मिल जाए या फिर मास्क थोड़े अधिक मूल्य देकर मिल जाए। दोस्तों, कारण यही है कि हम अधिक मूल्य देने के लिए तैयार क्यों हो जा रहे हैं, क्योंकि अन्य कई देशों को देखकर हम बहुत भयभीत हो चुके हैं। चीन की हालत देखकर, इटली की हालत देखकर। दोस्तों, चीन की तो हालत कह सकते हैं कि अभी थोड़ी सुधार हुई है, क्योंकि अभी पिछले 2 दिनों से वहाँ पे एक भी केस नहीं आए हैं। लेकिन दोस्तों, हम कह सकते हैं कि इटली में बहुत बुरा हाल है, बहुत ही बुरा हाल है। इटली में 31 जनवरी 2020 को पहला केस आया था और 10 मार्च 2020 को वहाँ पे लॉकडाउन की प्रक्रिया चालू हो गई। दोस्तों, मैं अपने मन से नहीं बता रहा हूँ, मैंने कुछ अध्ययन किया है, उस रिकॉर्ड को आपको बता रहा हूँ, जो कि इटली में टोटल जो केस हैं 53,378 केस हो चुके हैं, जिसमें कि सैटरडे को 24 घंटे के अंदर 793 लोगों की मौत हुई है। सिर्फ 24 घंटों में 793 लोगों की मौत हुई दोस्तों।
एवं 4825 लोग मर चुके हैं टोटल। हाँ दोस्तों, 4825 लोग मर चुके हैं। 793 लोग 24 घंटे में सैटरडे के दिन मरते हैं की है जिनको कोरोना वायरस हुआ है। इन सभी न्यूज़ को देखकर हम बहुत घबरा चुके हैं, हम बहुत भयभीत हैं। इसी कारण दोस्तों हम सैनिटाइज़र या फिर मास्क का अधिक से अधिक मूल्य देने के लिए तैयार हैं और इसका फ़ायदा हमारे जनरल स्टोर एवं मेडिकल स्टोर वाले उठा रहे हैं। सरकार इन सब चीज़ों पर कितनी व्यवस्थाएं कर पाएगी? दोस्तों, हमें जागरूक होना पड़ेगा। अब बताइए, इतनी बड़ी महामारी में भी लोग पैसे को ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो अपनी राजनीति कर रहे हैं, सरकार को गलत बता रहे हैं, उनको अभी भी हिंदू मुस्लिम का मुद्दा दिख रहा है। दोस्तों, धर्म को हम क्यों देख रहे हैं अभी भी? हमको धर्म को नहीं देखना चाहिए। यहाँ पे भी अभी हम हिंदू मुस्लिम करेंगे? बताइए दोस्तों, ये बहुत शर्म की बात है। दोस्तों, मैं इस विषय पर बहुत ज़्यादा तो नहीं परंतु थोड़ा बहुत अध्ययन किया हूँ, जिसके बारे में मैंने आपको कुछ बताया है। यदि आपको अच्छा लगता है तो इन चीज़ों को सुनकर अपने बड़े भाइयों को, बहनों को, छोटे भाइयों को, बहनों को, माताओं को बताइए और समझाइए। दोस्तों, हमें सभी को एकजुट होकर के ही इसका इलाज निकालना है। हमें भयभीत नहीं होना है। हम डर जाएंगे तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे। भाइयों, एक मैं विनती सरकार से करना चाहूँगा। मैंने देखा है कुछ अस्पतालों में जहाँ पर doctor, staff nurse, ward boy, sweeper अपनी जान जोखिम में डालकर हमारी सेवाएं कर रहे हैं। कह सकते हैं कि जिन लोगों को कोरोना वायरस हुआ है उनकी सेवाएं कर रहे हैं, परंतु उनकी उस प्रकार से व्यवस्थाएं नहीं हैं जिन प्रकार से व्यवस्थाएं होनी चाहिए उनके अस्पतालों में। मैंने देखा है कि अस्पतालों में, सरकारी अस्पतालों में उत्तर प्रदेश के कई स्थानों पर सैनिटाइज़र भी पर्याप्त रूप से नहीं है एवं मास्क नहीं है। किस प्रकार से हम इससे जीत पाएंगे? यदि जो इलाज कर रहा है वही बीमार पड़ जाएगा तो हम बहुत पीछे हो जाएंगे, बहुत हार जाएंगे, हमारी हिम्मत टूट जाएगी। इसलिए दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए कि ये कुछ विचार हमारे सरकार के पास तक पहुंच पाए एवं कुछ बदलाव किया जा सके। दोस्तों, मैं आप सभी से कहना चाहूँगा कि हमें घर में रहना है, बाहर नहीं निकलना है, सरकार के आज्ञा का पालन करना है। हम बहुत जल्द ही इस पे जीत पाएंगे। धन्यवाद।